दोस्तों स्वागत है आप सभी का banking career के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम उमेश यादव है। दोस्तों इस video में SBI clerk main और RBI assistant मेन के जो आप में से कैंडिडेट है जो सीरियसली प्रिपरेशन कर रहे हैं, स्टडी गाइड पार्ट एट में जो सक्सेस का मूल मंत्र है उसको डिस्कस करेंगे। आप में से बहुत सारे कैंडिडेट रेगुलरली आजकल पूछ रहे हैं कि सर अभी रिजल्ट नहीं आ रहा है, RBI assistant मेन एग्जाम का डेट नहीं आ रहा है, तो SBI clerk मेन के लिए और RBI assistant मेन के लिए जो है करंट अफेयर कब से कवर किया जाए। दोस्तों उसको इस video में डिटेल में डिस्कस करेंगे और अभी आपकी क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए, आपको कौन से एरिया पर आपको ज़्यादा फोकस करना चाहिए जिससे अपने एग्जाम में आप अच्छे स्कोर करके आप पास हो सकते हैं। दोस्तों ये video जो है आप सबके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा और इस सीरीज जो मैंने चलाया था अभी आ, सात पार्ट मैंने अपलोड किया है। आप सबको मैं गाइड किया हूँ कि कैसे आपको प्रिपरेशन करना है। आप में से बहुत सारे कैंडिडेट इस सीरीज को फॉलो कर रहे हैं, आप लोग को डेफिनेटली जो है दोस्तों इससे मदद मिल रहा होगा। आप लोग कमेंट भी करते हैं। दोस्तों आप लोग नए हैं तो चैनल से जरूर जुड़िएगा, इस video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा। और दोस्तों जो आप में से लोग कैंडिडेट पूछ रहे हैं कि सर एग्जाम कब हो सकता है मेन का, तो देखिए दोस्तों मैंने आपको बहुत सारे video में बताया है और आने वाले टाइम में सिचुएशन नॉर्मल होने वाला है। आपका एग्जाम जो है अगस्त के लास्ट तक नहीं तो सितंबर के मिड तक आपका जो है SBI clerk मेन और RBI assistant मेन होगा। आप लोग रेडी हो जाइएगा। आप लोग कुछ होंगे जो विश्वास नहीं करेंगे, लेकिन आपको आने वाले टाइम में ऐसा ही होगा। आप लोग देखते रहिएगा, उसी के अनुसार से दोस्तों आप लोग प्रिपरेशन कीजिए और आगे बढ़िएगा। दोस्तों बात करते हैं दोस्तों इसमें अभी आपकी क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए करंट अफेयर को लेकर के, आपको कैसे करंट अफेयर का प्रिपरेशन करना है। मैंने इसके पहले जो भी सीरीज ये किया था उसमें आपको बताया था कि फरवरी जनवरी के ऑनवर्ड आपको करना है, लेकिन दोस्तों अभी आपको करंट अफेयर जो है फरवरी के ऑनवर्ड करना है, यानी फरवरी के आगे आपको मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई जब भी एग्जाम होगा तब तक करना है। यानी फरवरी को आपको टॉप हंड्रेड क्वेश्चन है और उसके बाद पॉकेट PDF है, अफेयर क्लाउड का मैंने आप सबको रिकमेंड किया हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाइए, वहाँ से उसका लिंक दिया हुआ जाकर देख लीजिए, उसको ले लीजिए। तो दोस्तों आपको फरवरी ऑनवर्ड करना है। फरवरी की बात करें तो आपको फरवरी टॉप हंड्रेड क्वेश्चन कर लेना है और पॉकेट PDF कर लेना है। आप किसी video से पढ़ रहे हैं तो आपको क्या कीजिए, जो हाँ टॉप जो video है मंथ का उसको आप देख लीजिए और मार्च और अप्रैल को और आगे से जो है अच्छे से फोकस कीजिए, क्योंकि मेजोरिटी ऑफ क्वेश्चन जो है आपका जब भी एग्जाम होगा उसके चार महीने पहले का आएगा, यानी जब भी एग्जाम होगा फोर मंथ पहले का आपको जो आपका करंट अफेयर पूछा जाएगा। तो अभी फरवरी ऑनवर्ड आपको अच्छे से करना है और आपका एग्जाम जो है डेफिनेटली मुझे ऐसा लगता है और आने वाले सिचुएशन जो है नॉर्मल होगा तो आपका अगस्त के लास्ट में नहीं तो सितंबर में आपका एग्जाम जो है डेफिनेटली होगा। दोस्तों अब बात करते हैं दोस्तों रीजनिंग की बात करें, क्वांट की बात करें और इंग्लिश की बात करें तो इसकी इसके लिए आपकी क्या स्ट्रेटजी अभी होनी चाहिए। आप लोग सीरियसली प्रिपरेशन कर रहे हो, आप लोग कमेंट भी करते हो हमेशा, और अभी जो टाइम है आपके पास अच्छा खासा टाइम मिला है। तो सबसे पहले दोस्तों आप सबको मैंने बताया था दो हज़ार अठारह का और दो हज़ार उन्नीस का जो पेपर है SBI clerk का, उसको आप प्रीवियस ईयर का पेपर जो है उसको कर लीजिए। आपको ये कर लेंगे तो आपको एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा। और जहाँ तक RBI Assistant की बात करें तो RBI Assistant के लिए 2017 में जो एग्जाम हुआ था उसका मेन का पेपर आप कर लीजिए। RBI Assistant के लिए 2017 का मेन का पेपर कर लीजिए और SBI CLERK के लिए 18 और 19 का पेपर कर लीजिए। और डेली बेसिस पर दोस्तों आपको क्या होना चाहिए, रीजनिंग का, क्वांट का, इंग्लिश का एटलीस्ट आपको एटलीस्ट आपको टू आवर्स आपको देना ही है इसके प्रैक्टिस के लिए। कम से कम आपको दो घंटे देना है। उसमें आपको जो चैप्टर बेसिस जो आपका जो DI है, पजल जो हाई लेवल का जो पजल है जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है वो उसको आपको करना है। और एक काम कीजिए, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाइए, प्रैक्टिस मॉक का एक फ्री ऑफ कॉस्ट जो है SBI CLERK MAIN के लिए एक पेपर है, उसको आप अटेम्प्ट कीजिए, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसके लिए आपको कोई चार्ज नहीं देना है। और आपका एग्जाम जो हुआ था 2019 का, उसी पैटर्न पर वो आपका जो है वो टेस्ट सीरीज है, मैंने भी उसको किया है, तो काफ़ी अच्छा टेस्ट सीरीज है, उसको जाके कीजिएगा, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में दे रहा हूँ। तो ऐसे दोस्तों पढ़ाई कीजिए, आने वाले टाइम में बहुत जल्दी ही एग्जाम होने वाला है। आप देखो मुंबई की केस की बात करें तो मुंबई में जो है अभी धीरे धीरे जो है केस जो कम होने लगा है, बाकी अदर जगह बढ़ रहा है। इसका कारण है कि ज़्यादा टेस्टिंग हो रहा है। मुंबई जो मेन जो एरिया जहाँ धारावी की बात करें तो डेली आपका जो है 200-250 केस आ रहे थे, बट आज जो है बहुत कंट्रोल हो गया। आज की न्यूज़ बताया था आपको थ्री टू फोर केसेस है। तो आने वाले टाइम में जो एक्सपर्ट का भी मानना है कोरोना का जो केस है कम होने वाला है। आप सबको डेडिकेशन के साथ प्रिपरेशन करना है, आपका एग्जाम जल्दी से होने वाला है। आपका सितंबर में आपका डेफिनेटली जो है दोस्तों आपका SBI CLERK एग्जाम होगा, RBI Assistant exam होगा, उसके अनुसार से आपको अच्छे से प्रिपरेशन करना है। जैसे मैंने आपको Current Affairs के लिए बताया है, आप देख देख सकते हो यहाँ पर ये जा करके आप PDF सब्सक्राइब कर लो, one of the best PDF है। यहाँ पर टेन परसेंट आपको डिस्काउंट भी चल रहा है, तो उसका भी आप लाभ उठा सकते हो। आप देख सकते हो यहाँ 2014 से 19 का डाटा है, 36 मिलियन जो एस्पिरेंट है इससे पढ़ करके और अपने एग्जाम में अच्छे नंबर लाए हैं। तो आप भी जाकर के दोस्तों इसका ले लीजिए। इसका नॉमिनल प्राइस है वन ईयर का थ्री हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़ है। अगर आपने नहीं लिया है तो आप ले लीजिए, आप में से मैक्सिमम लोग ले लिए हैं। और आपको कुछ प्रॉब्लम होता है इसको पढ़ने में तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आप सबको गाइड करूँगा। ओके दोस्तों, और अच्छे से डेडिकेशन के साथ, एनर्जी के साथ, इंथुजियाज्म के साथ पढ़ाई करते रहिए। आने वाले टाइम में जब भी एग्जाम होगा तो आप अपने एग्जाम में अच्छे करेंगे। Thank you so much, God bless you.